आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। लेक्चर 24 देख रहे हैं और कल आखिरी लेक्चर आएगा और ये वर्ल्ड हिस्ट्री की सीरीज एक महीने में कंप्लीट हो गई है। इसमें मैंने एक एक इवेंट कवर किया है, बहुत ही अच्छे से, शानदार लेक्चर्स हैं, कंटेंट है जबरदस्त, क्वालिटी जबरदस्त, सब कुछ समझ में आएगा आपको। तो हम अफगान war की बात करेंगे दोस्तों। 2020 तक क्या हो रहा है Afghanistan में। डेमोक्रेसी की बात करें तो अफगान सबसे नीचे, टेररिज्म में सबसे ऊपर। Afghanistan और सोमालिया ये दो सबसे बदकिस्मत स्टेट हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेट, स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट, लेकिन war ने 1979 से इसको तोड़ के रख दिया है। तो हम देखेंगे Afghanistan के बारे में, अफगान war के बारे में, सारे वॉर्स मैं यहाँ पे कवर करूंगा, ठीक है। पहले soviet afghan war और उसके बाद राइज ऑफ तालिबान और फिर अमेरिका का जो इंटरवेंशन है, ठीक है। तो ये Afghanistan आप देख सकते हैं, ये देख रहे हैं ना, ये है Afghanistan, पाकिस्तान से लगा हुआ है। डूरंड लाइन जो है वो Afghanistan और पाकिस्तान को डिवाइड करती है। Afghanistan बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए, अच्छा ये देख सकते हैं आप, Afghanistan से ईरान की भी पूरा ये जो बाउंड्री वो लगती है, फिर तुर्कमेनिस्तान से, तो बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा है Afghanistan. Afghanistan की बात करें दोस्तों तो Afghanistan में थोड़ा सा इतिहास हम देख लेते हैं, पूरा नहीं बताऊंगा। तो Afghanistan अगर अखंड भारत देखे तो Afghanistan का भी थोड़ा पार्ट जो है वो आता था। मतलब अगर आप एंशिएंट आप जाएं और इधर अगर आप चंद्रगुप्त मौर्य और क्या नाम है ये, अरे मैं नाम भूल गया यार, हाँ अशोक, सम्राट अशोक, ठीक है, सम्राट अशोक हो गए, तो उस समय में अगर आप जाए तो Afghanistan के भी कुछ पार्ट को वो कंट्रोल करते थे, ठीक है ना। Afghanistan में बेसिकली ट्राइब्स रहती हैं, ये कबीले यहां पे रहते थे, डिफरेंट डिफरेंट कबीले रहते थे, ठीक है ना। और ये कबीले ये अपने में ही बहुत ताकतवर थे और आज भी ये लोग बड़े ताकतवर हैं। Afghanistan का कोई सेंट्रलाइज्ड सिस्टम नहीं रहा है, ठीक है। ये डिसेंट्रलाइज्ड Afghanistan के जो छोटे छोटे हिस्से थे वो कबीलों में, भैया मोहम्मद घोरी जो है भारत में इन्वेजन यहीं से हुए, मोहम्मद घोरी, महमूद ऑफ गजनी सब Afghanistan के रहने वाले थे, समझ रहे हैं ना। तो यहां से घोर रीजन में रहते थे Afghanistan में, भारत में इन्वेजन हुए। अहमद शाह अब्दाली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर था। अहमद शाह अब्दाली ने क्या किया कि Afghanistan को एक कर दिया, ठीक है। Afghanistan भले ही उसको बहुत भारत में ऐसा विलन माना जाता है, लेकिन Afghanistan में बाकायदा इसकी मजार है, ठीक है ना। Afghanistan में father of modern Afghanistan Ahmad Shah Abdali. Ahmad Shah Abdali पता है ना कौन है? थर्ड बैटल ऑफ पानीपत जो हुई थी अब्दाली और मराठाओं के बीच में, ठीक है ना, तो उसमें अहमद शाह अब्दाली की जीत हुई थी, मराठाओं की हार हुई थी थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्निंग पॉइंट था मराठाओं के लिए, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो यहां पे Afghanistan जो है अहमद शाह अब्दाली ने यहाँ पे डिफरेंट ट्राइब्स को एक कर दिया, और जो ट्राइब्स को, जो एक देश को एक कर देता है, जो डिफरेंट ट्राइब्स को एक कर देता है, वो हमेशा राजा कहलाता है। राजा वही होता है जो एक कर दे, ठीक है। लेकिन दोस्तों ब्रिटिशर के Afghanistan पे हमेशा से नजर थी। Afghanistan की जो कैपिटल है वो काबुल है, पता ही होगा। ब्रिटिशर की Afghanistan पे हमेशा से नजर थी। तीन एंग्लो अफगान war हुए हैं। फर्स्ट एंग्लो अफगान war 1839 से लेकर 1842 तक हुआ, तीन साल चला, इसमें Afghanistan जीता। सेकेंड एंग्लो Afghanistan war ये तुरंत 20 साल बाद हुई। चलिए मुझे आप डेट बताइए, सेकेंड और थर्ड एंग्लो अफगान war की कमेंट बॉक्स में डेट बताइए कि कब हुई, ठीक है। उसमें ब्रिटिशर को जीत मिली, ठीक है। तो ब्रिटिश बहुत सारे एरिया Afghanistan के कंट्रोल करने लगा। और अल्टीमेटली थर्ड Afghanistan war की बात करें तो थर्ड Afghanistan war में Afghanistan की डिप्लोमेटिक विक्ट्री थी। वर्ल्ड war वन खत्म होते होते Afghanistan में वेस्ट के भी बहुत इंटरेस्ट थे, मतलब इधर जो यूरोप है ना, इनके भी बहुत इंटरेस्ट थे, अमेरिका का भी बहुत इंटरेस्ट था और रशिया का भी, सोवियत का भी बहुत ज्यादा इंटरेस्ट था। लेकिन वर्ल्ड war वन जैसे ही खत्म हुआ, Afghanistan को बिल्कुल अकेला छोड़ दिया और Afghanistan को बोला कि कोई भी तुम्हारे मसले में नहीं पड़ेगा। आप समझ रहे हैं? तो ये हुआ। अब जब Afghanistan को अकेला छोड़ा और Afghanistan के पास पूरा कंट्रोल आया, वर्ल्ड war टू में भी Afghanistan न्यूट्रल था, वर्ल्ड war टू में भी Afghanistan ने पार्ट नहीं लिया था बहुत ज्यादा, ठीक है। 1933 में यहां पे आते हैं जाहिर शाह, ठीक है, राजा जाहिर। जाहिर शाह की बात करें तो 40 साल तक रहते हैं, 1933 से लेकर 1973 तक जाहिर शाह का जो है वो रूल चलता है, ठीक है। अब जाहिर शाह एक अच्छे लीडर थे, एक मॉडरेट लीडर थे। देखिए जैसा कि मैंने बताया कि Afghanistan में हजारों सालों की सभ्यता चल रही है, ठीक है, और वहां वो बहुत ही कल्चरल एक कंट्री है और वो नहीं चाहते कि उनके धर्म में या कोई मॉडर्निटी आए। वहां पे धार्मिक जो लोग हैं और जो लोग वहां पे रहते भी हैं वो नहीं चाहते, वो जैसे हैं वैसे ही रहना चाहते हैं। जाहिर शाह जो है वो रिफॉर्म्स लेके आ रहे थे, इलेक्शंस करवाने की वो सोच रहे थे, नए नए रिफॉर्म्स लेके आ रहे थे, ठीक है। तो ये लोगों को बहुत ज्यादा पसंद नहीं आया। अब 1973 में क्या हुआ, 1973 में क्या हुआ, जाहिर शाह को, जाहिर शाह को डेफिनेटली यहां पे वेस्ट का भी पूरा सपोर्ट था, ठीक है। 1973 में क्या हुआ, 1973 में क्या हुआ, देखिए 1960s में हर जगह प्रोटेस्ट हो रहे थे। 1965 में आपको पता ही है, इधर जो मुअम्मर, मुअम्मर अल गद्दाफी लीबिया में आ गए थे, उधर इधर सद्दाम हुसैन तक जो सत्ता है वो हथिया ली थी इराक में। तो 1960s में बहुत प्रोटेस्ट हुए। 1973 में क्या हुआ कि जाहिर शाह का तख्ता पलट कर दिया। जाहिर शाह जो थे, जाहिर शाह के जो कजन थे दाऊद खान, मोहम्मद दाऊद खान, वो इनके प्राइम मिनिस्टर थे जाहिर शाह के। जाहिर शाह राजा थे और प्राइम मिनिस्टर थे दाऊद खान, लेकिन कजन ने ही इनका पत्ता काट दिया, तख्ता पलट कर दिया 1973 में। अब मोहम्मद दाऊद खान जो है वो सत्ता में आ गए। मोहम्मद दाऊद खान जब सत्ता में आए तो हुआ क्या, ये पांच साल तक रहे, पांच साल में ही मोहम्मद दाऊद खान खत्म। दोस्तों क्या है कि यहां पे जिनको सत्ता मिली है बड़ा मुश्किल रहा उनके पास टिक, उनका टिकना, ठीक है। मैं आपको बताता हूं क्या हुआ।
पीडीपीए आपको याद रखनी है, बहुत ही important, People's Democratic Party of Afghanistan. अब याद रखिएगा, ये पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी भले ही ये डेमोक्रेटिक इसमें लगा है, लेकिन यह कम्युनिस्ट पार्टी है। देखिए कम्युनिज्म भी अपने आगे डेमोक्रेसी लगाता है। वहां पे आप जितनी भी पार्टी देखेंगे ना, सबके आगे डेमोक्रेसी लगा होता है, डेमोक्रेटिक पार्टी, क्योंकि उनको पता है लोगों को और बता, लोगों को अगर बता देंगे कि तुम्हारे पास कोई राइट्स नहीं, कोई फ्रीडम नहीं, तो लोग क्यों सपोर्ट करेंगे। तो इसीलिए भैया डेमोक्रेटी लगा दो, डेमोक्रेसी लगा दो। पीडीपीए का गठन जो है वो 1965 में हुआ था, मैंने अभी आपको बताया ना। देखिए कम्युनिज्म जो है उस समय उभर रहा था, क्यूबा में कम्युनिज्म आ गया था, चाइना में कम्युनिज्म आ गया था, और पूरी दुनिया भर में कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो बन रही थी, ठीक है। और कम्युनिस्ट को सोवियत का सपोर्ट था, सोवियत जो है वो कम्युनिज्म को सपोर्ट कर रहा था। कोल्ड war का मेरा लेक्चर है, आप देख लीजिएगा वर्ल्ड हिस्ट्री में ये, ठीक है। अमेरिका को डर था कि अगर एक जगह कम्युनिज्म फैलेगा तो हर जगह फैलेगा, डोमिनो इफेक्ट। तो इसीलिए अमेरिका ने इधर कोरिया में भी घुस गया, अमेरिका ने war लड़ा, वियतनाम में भी घुस गया 20 सालों तक। इधर बीच में 1965 की बात है, 1965 में Afghanistan में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हो गई, ठीक है। तो इसीलिए हुई क्योंकि पूरी दुनिया में प्रोटेस्ट चल रहे थे और Afghanistan की भी हालत बहुत खराब थी दोस्तों। आपको बता दूं कि जब 1973 में तख्ता पलट हुआ, 1973 में जब दाऊद खान आए, तो Afghanistan में भयानक इलिटरेसी थी। 95% लोग वर इलिटरेट, अर्बनाइजेशन बिल्कुल था नहीं। वैसे भी Afghanistan पूरा गांव का एरिया है। Afghanistan की अगर बात करें तो वहां पे अर्बनाइजेशन नहीं है, शहर बहुत अच्छे से डेवलप नहीं है, ठीक है, जमीन की भी प्रॉब्लम है। 80 टू 90% लोग उस समय 1973 में गांव में रहते थे, तो गांव से पूरा कंट्रोल चलता था। वहां पे प्रॉपर आपको रोड नहीं मिलेगी, टेरेन्स ऐसी है, वो पूरा बंजर एरिया है, बहुत बड़ा एरिया है, लेकिन उसके बावजूद Afghanistan बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पता है कैसे? Afghanistan में देशों का इसलिए इंटरेस्ट है क्योंकि वहां पे भर भर के रिसोर्सेज मिलते हैं। अभी हम उस पर आएंगे, ठीक है, अभी हम उस पर आएंगे थोड़ी देर बाद। तो पीडीपीए का 1965 में जन्म हो गया। पीडीपीए अभी मैंने बताया ना, कम्युनिस्ट पार्टी है, इसका full form People's Democratic Party of Afghanistan. PDPA के दो फैक्शन थे, ठीक है, एक था आपका खल्क फैक्शन, ये थोड़े कट्टर थे, ये एक्सट्रीमिस्ट थे, और एक था आपका परचम फैक्शन, ठीक है, ये थोड़े मॉडरेट्स थे। मैं फिर से अच्छे से लिख देता हूं, ठीक है। पीडीपीए के दो फैक्शन थे, ठीक है, एक था आपका K H A L Q, Khalq faction, जिसको खल्क मतलब लोग होता है, ठीक है, ये थोड़े से एक्सट्रीमिस्ट कट्टर थे, ठीक है, ये लोग कोई भी मॉडर्निटी नहीं चाहते थे और बहुत ही कट्टर थे, बड़े अग्रेसिव थे। दूसरा था आपका परचम।
परचम जो थे, परचम और इन खल्क और परचम दोनों, इन दोनों नाम से Afghanistan में न्यूज़पेपर छपते थे, ठीक है। तो दोनों न्यूज़पेपर भी थे ये। तो परचम वाले, परचम जो थे वो थोड़े से मॉडरेट्स थे, ठीक है। अब जो परचम वाले फैक्ट, परचम वाले थे, ठीक है, इनको सपोर्ट था अमीर लोगों का, अर्बन मिडिल क्लास और हाई क्लास लोगों का परचम फैक्शन को सपोर्ट था। लेकिन खल्क फैक्शन को रूरल सपोर्ट था। आप समझ रहे हैं, रूरल फैक्शन जो है, गांव वाले जो है वो खल्क फैक्शन को सपोर्ट करते थे। ये बात हुई पीडीपीए की। और अभी मैंने बताया जिस, जिस ग्रुप को गांव का सपोर्ट होगा, क्योंकि Afghanistan में जहां 80 से 90% लोग गांव में रहते हैं, तो जिस फैक्शन को गांव को, गांव का सपोर्ट होगा वो जीतेगा ही जीतेगा। ये आप समझे। अब देखिए 1973 में ये पीडीपीए के बारे में मैंने आप, मैंने आपको पूरा बता दिया। मोहम्मद दाऊद खान आ गए 1973 में। लेकिन हुआ क्या दोस्तों, 5 साल का दाऊद खान का रूल था और दाऊद खान को पीडीपीए सपोर्ट कर रही थी। दाऊद खान को जो है वो यहां की जो कम्युनिस्ट पार्टी है पीडीपीए, अभी मैंने जो आपको पूरा बताया, वो पूरा सपोर्ट कर रही थी कि आप रूल करो, हम तुम्हारे साथ हैं। अब यहां पे दोस्तों अफगानियों का एक सपना रहा है कि सारी पश्तूनों को यूनिफाई करें। पश्तून जो ट्राइब है, पश्तून लोग जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट, लंबे चौड़े पठान। हुआ क्या था कि ब्रिटिशर जहां से गया उसने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी अपनाई, ठीक है। जब ब्रिटिशर वर्ल्ड war 2 के बाद जहां जहां से वो गया है, जिन देशों को उसने आजादी दिया, वहां बहुत बड़ा खेल कर गया। कुछ देशों को यूनाइट कर दिया, कुछ देशों को अलग कर दिया, डिवाइड एंड रूल, ताकि अनस्टेबिलिटी और उनका इंफ्लुएंस जो है वो बना रहे, ठीक है। Afghanistan में क्या हुआ कि Afghanistan और पाकिस्तान के बीच में एक लाइन खींची थी जिसको बोला गया डूरंड लाइन। आप मैप में देखिए, ठीक है ना, ये पूरा डूरंड लाइन, ठीक है, जो Afghanistan और पाकिस्तान को डिवाइड करती है। अब इसमें हुआ क्या कि जब Afghanistan में ये लाइन खींची तो Afghanistan के कुछ हिस्से पाकिस्तान में चले गए और पश्तून पॉपुलेशन जो है, अब भाई जाहिर सी बात है, इधर वाला एरिया जो पाकिस्तान में गया है, पश्तून आधे, बहुत सारे पश्तूनों लोग जो हैं वो पाकिस्तान में आ गए और Afghanistan में भी पश्तून। तो ये Afghanistan चाहते हैं कि पश्तूनों को एक किया जाए, ठीक है। जो भी लीडर आता है उससे यही अफगानी लोग उम्मीद करते हैं कि पश्तूनों को एक करो। अब दाऊद खान, इसके लिए आपको एग्रेसिव पॉलिसी चाहिए, लेकिन मोहम्मद दाऊद खान जो थे उस समय Afghanistan की हालत बहुत खराब थी। दाऊद खान ने ये कुछ भी नहीं किया, वो बिल्कुल उलट चल रहे थे, ठीक है, वो बिल्कुल शांत थे। अब यहां पे पीडीपीए का सब्र जो है वो जवाब दे दिया और 27 और 28 अप्रैल को 100 रेवोल्यूशन, जिसको अप्रैल रेवोल्यूशन या अप्रैल कू बोला जाता है, कू मतलब तख्ता पलट, कू डिटैट, जिसको अप्रैल कू या अप्रैल रेवोल्यूशन बोला जाता है, मोहम्मद दाऊद खान को भी मार दिया।
तो 1978 में पीडीपीए ने तख्ता पलट कर दिया, मोहम्मद दाऊद खान को मार दिया। कभी भी तख्ता पलट याद रखिएगा, तख्ता पलट तभी होगा जब आर्मी आपके साथ होगी। जब आर्मी आपके साथ होगी तब आपका, तब आप तख्ता पलट कर सकते हैं। तो अफगानी आर्मी जो थी, पीडीपीए Afghanistan की आर्मी को यह कन्विंस करने में कामयाब हो गई कि आप हमारे साथ आ जाओ। इससे पहले दोस्तों हुआ यह भी था, जो पीडीपीए के बड़े, जो बहुत बड़े-बड़े लीडर्स थे, ठीक है, जैसे नूर मोहम्मद ताकी, हाफिजुल्लाह अमीन, इन सबको हाउस अरेस्ट भी कर लिया था मोहम्मद दाऊद खान ने, क्योंकि दाऊद खान को यह पता था कि आज नहीं तो कल ये लोग मेरा तख्ता पलट कर ही देंगे, तो इससे लिए प्रिवेंटिव मेजर्स लो, इन सबको अरेस्ट कर डालो। तो पीडीपीए के खिलाफ वैसे ही बहुत एक्शंस ले रहे थे दाऊद खान। तो दाऊद खान का तख्ता पलट हो गया। 27 और 28 अप्रैल को दंदनाते हुए जो आर्मी है वो दाऊद खान के पास गई और दाऊद खान को मार दिया, ठीक है। अब यहां पे 1978 में सौर रेवोल्यूशन इसको बोला जाता है, पीडीपीए का कम्युनिज्म आ गया यहां पे 1978 में, ठीक है। अब हुआ क्या दोस्तों, यहां पे पावर स्ट्रगल शुरू हो गई। दाऊद खान से लड़ने के लिए खल्क और परचम फैक्शन, मैंने अभी आपको बताया था ना पीडीपीए के दो विंग्स थे, ये एक हो गए, लेकिन जैसे ही दाऊद खान को मारा ये दोनों में फिर लड़ाई हो गई। खल्क वाले कह रहे थे कि हम रूल करेंगे, परचम वाले कह रहे थे हम रूल करेंगे। पावर स्ट्रगल शुरू हो गई। पावर स्ट्रगल में पहले नूर मोहम्मद ताकी आए, नूर मोहम्मद ताकी को खत्म किया, मार दिया उनको। उसके बाद हाफिजुल्लाह अमीन आए, जिनको जिन, एक पागल राजा बोला जाता था, पागल लीडर बोला जाता था, साइकोपैथ थे ये, अजीबोगरीब, बहुत इन्होंने क्रूरता बरती। हाफिजुल्लाह अमीन का जो रूल था वो बहुत ही खतरनाक था। तो 1979 तक 6 महीने लगभग लगभग इनका रूल चला, ठीक है। अब दोस्तों हुआ क्या, 1979 में हाफिजुल्लाह अमीन जो था उससे कोई लोग बहुत ज्यादा खुश नहीं थे। सोवियत ने इन्वेड कर दिया यहां पे, आप समझ रहे हैं। सोवियत ने, सोवियत ने यह बताया, देखिए हुआ क्या कि जब कम्युनिज्म आया तो देश में बहुत सारे लोग उठ खड़े हुए। सोवियत तो चाहता ही है कम्युनिज्म आ जाए, सोवियत का तो हमेशा से ही Afghanistan में इंटरेस्ट रहा है। अब आप देख रहे हैं ना, सोवियत बिल्कुल पास है Afghanistan के। सोवियत ने Afghanistan को इन्वेड कर दिया। यूनाइटेड नेशंस ने बोला कि ऐसा मत करो, ये आप गलत कर रहे हो, दुनिया भर ने बोला, लेकिन सोवियत ने किसी की नहीं सुनी, इन्वेड कर दिया, इन्वेजन कर दिया। और यहां से 10 साल तक soviet afghan war शुरू हो गई। सोवियत का इन्वेजन इसीलिए था, एक तो यह है कि कम्युनिज्म यहां पे बना रहे, जो सरकार है पीडीपीए की वो यहां पे रहे, दूसरा जो वहां पे अनस्टेबिलिटी है उसको बिल्कुल स्टेबल किया जाए। तो हाफिजुल्लाह अमीन को सोवियत ने मरवा दिया, ठीक है। अब इसमें दोस्तों बहुत सारे ये भी है कि ऑफिशियली आपको कहीं नहीं मिलेगा कि सोवियत का हाथ है, लेकिन बिल्कुल इन्हीं का ही हाथ था। हाफिजुल्लाह अमीन को मरवा दिया और उसके बाद कमाल बरबाक को, जो कि परचम फैक्शन के थे, मॉडरेट फैक्शन के थे, कमाल बरबाक को प्रेसिडेंट बनाया, लीडर बनाया और सोवियत की पूरी बैकिंग थी। अब हम ये देख रहे हैं कि 10 साल तक सोवियत और अफगान war चली, 1979 से लेकर 1989 तक, ठीक है। 1989 में सोवियत को यह पता चल गया था कि हम यहां पे जीत नहीं सकते, तो बेटर यही है कि निकल लो यहां से पतली गली से। देखिए है क्या, कि Afghanistan में आप घुस तो सकते हैं, लेकिन वहां पे सस्टेन करना बहुत मुश्किल है। कोई भी देश Afghanistan में आसानी से घुस जाएगा। देखिए अमेरिका का क्या हाल हुआ, अमेरिका 2001 से Afghanistan में फंसा हुआ है, घुस गया। अमेरिका ने कब्जा कर लिया, शहरों पे कब्जा करना वहां पे आसान है, गांव पे नहीं कब्जा कर सकते। और मैंने आपको बताया ना कि 70 टू 80% Afghanistan गांव का इलाका है, वहां पे बड़े बड़े पहाड़ हैं, रोड भी नहीं बनी हुई है, और अफगानियों को जो ट्राइबल लोग हैं उनको एक एक चप्पे चप्पे की जानकारी है। तो ये छापामारी युद्ध करते थे, गुरिल्ला वॉरफेयर करते थे और उड़ा देते थे। तो आप Afghanistan में घुस तो सकते हैं, लेकिन यहां पे बाहर नहीं निकल सकते, है ना। ये कैसा दलदल है। और Afghanistan में खाली अफगानी लोग ही जीत सकते हैं, यही लोग जीत सकते हैं ये। और ये लड़ाके हैं, ये अफगानी जो है ना शुरू से ही लड़ाके हैं। ये बड़े लंबे चौड़े और एकदम पठान, छह सात फीट, छह साढ़े छह फीट के हट्टे कट्टे, ये सब लड़ाके, सबके सब वॉरियर्स हैं, ठीक है, जिनको मुजाहिदीन से बोला जाता था, समझ गए। तो ये जो है इन्होंने Afghanistan के खिलाफ जो है वो लड़ना शुरू कर दिया। अब देखिए एक और स्पीच का एक कारण था, एक कारण यह था कि पीडीपीए जो था ये रिफॉर्म्स ला रहे थे, है ना। कम्युनिज्म जो है, कम्युनिज्म यहाँ पे आ गया था, परचम फैक्शन, मॉडरेट फैक्शन का रूल था और सोवियत की बैकिंग थी। तो अभी मैंने आपको बताया कि Afghanistan में इलिटरेसी ज्यादा थी, स्कूल खुलवाए, खूब सारे प्राइमरी स्कूल्स खुलवाए कि एजुकेशन बढ़े। औरतों की बहुत बुरी हालत थी, औरतों को राइट्स दिए, है ना। कहीं पे भी औरतें जब बाहर जाती थी तो किसी बड़े को लेके जाती थी, ऐसा आपसे नहीं होगा। शादी के लिए जो है वो बहुत बड़े लोगों की सहमति लगती थी, ऐसा नहीं हुआ। मैरिज रिफॉर्म्स लेके आए, वुमेन एम्पावरमेंट लेके आए, एजुकेशन रिफॉर्म्स लेके आए, एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स लेके आए, ठीक है ना। देखिए सोवियत में क्या है ना, अगर एग्रीकल्चर की बात करें तो यहां पे जो जमीन है उसमें खाली 12% एरेबल है, ये पूरा बंजर एरिया अगर आप देखेंगे। लेकिन देशों का यहां पे इसलिए इंटरेस्ट है, यहां पे ओपीएम और हीरोइन बहुत मिलती है, ठीक है। सोवियत जो है, मैं आपको मैप में दिखाता हूं, सॉरी ये Afghanistan जो है, Afghanistan, ईरान और पाकिस्तान, ये गोल्डन क्रेसेंट है, ठीक है। और इधर ये लाओस, थाईलैंड और इधर म्यांमार, ये आपका गोल्डन ट्रायंगल है, आप समझ रहे हैं ये। और बीच में आता है भारत। अब ये मैं आपको गोल्डन क्रेसेंट और गोल्डन ट्रायंगल क्यों बता रहा हूं, Afghanistan में हीरोइन की खेती होती है, ओपियम की ड्रग्स यहां पे बहुत ज्यादा, तभी तो इतने सालों तक Afghanistan में जो war चल रहा है, जो लड़ाके लड़ रहे हैं, पहले सोवियत से लड़े 1989 तक, फिर इधर अमेरिका से लड़ रहे हैं। पैसा कहां से आ रहा है? ये इलीगल ट्रेड होता है। ये गोल्डन क्रेसेंट बहुत भारत की सरदर्द है भारत का, क्योंकि इधर गोल्डन ट्रायंगल है, हथियार इधर से आते हैं और इधर हीरोइन जाती है और भारत बीच में आता है। ओपीएम और जो पूरा गोल्डन क्रेसेंट है, यहां से ड्रग्स का कारोबार होता है। दूसरी चीज, ये एक बहुत बड़ा इंटरेस्ट है, इसीलिए जो वेस्टर्न पावर्स है, जो रशिया है, वो Afghanistan में अपना दबदबा चाहता है। दूसरी चीज दोस्तों ये है, Afghanistan में बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, ठीक है, अनटैप्ड रिसोर्सेज, यहां पे पेट्रोलियम, यहां पे नेचुरल गैस, ये सब आपको यहां पे भर भर के आपको रिसोर्सेज मिलेंगे जिनको अभी तक यूज नहीं किया गया है। पहाड़ को काटिए, बहुत सारे रिसोर्सेज मिलेंगे। अमेरिका का यही इंटरेस्ट था कि एक बार Afghanistan पे कब्जा करें और इनके रिसोर्सेज को हम यूज करेंगे और यहां पे बिलियंस डॉलर इन्वेस्ट करेंगे और trillion billions dollar billions and billions of dollar invest करके ट्रिलियंस में हम कमाएंगे। लेकिन अमेरिका का बिल्कुल ये गलत साबित हुआ, क्योंकि अमेरिका ने बिलियंस डॉलर खर्च किए और एक रुपया नहीं कमाया। अमेरिका एकदम बेकार यहां पे फंसी हुई है अमेरिका की सेना अभी तक। अब जाके अमेरिका की सेना बाहर निकल रही है, जब अभी उन्तीस फरवरी में बाकायदा तालिबान से, सोचिए तालिबान से अमेरिका ने डील साइन की, ये आप समझे। तो सोवियत में क्या हुआ, सोवियत घुस गया, ठीक है। सोवियत जब गया अफगा, Afghanistan में, तो soviet afghan war 1979 से लेकर 89 तक शुरू हो गई, क्योंकि लोग भी देखिए ये जो रिफॉर्म्स थे, जो ये जो पीडीपीए रिफॉर्म्स लेके आए, अभी मैंने आपको बताया जो एग्रीकल्चरल और एजुकेशन रिफॉर्म्स, इससे लोग बहुत ज्यादा खुश नहीं थे। मैंने बताया ना कि Afghanistan में ये बहुत सालों की इनकी सभ्यता है, लोग बहुत खुश नहीं थे कि ये सब क्या कर रहे हो, हमको बिल्कुल पसंद नहीं, वापस ले आओ। तो लोग यहां पे पार्टी के खिलाफ और सोवियत के खिलाफ खड़े हो गए। अब ये जो लोग थे ये थे मुजाहिदीन। ओसामा बिन लादेन जो कि एक बहुत ही अमीर परिवार का बेटा था, इंजीनियर था, वो तक वो भी यहां से निकला। soviet afghan war ने बहुत सारे आतंकी संगठन को जन्म दिया। लेकिन सबसे बड़ी चीज हुई दोस्तों, मैं आपको बताता हूं, सबसे बड़ी चीज हुई दोस्तों ये अमेरिका वाला, ठीक है, ये आप देख रहे हैं, ये है रोनाल्ड रेगन, ये है मुजाहिदीन, ये बहुत ही फेमस तस्वीर है। ये रोनाल्ड रेगन से जाके मिले। सोवियत जो है वो Afghanistan में घुस गया। अमेरिका चाहता था जहां सोवियत घुसेगा वहां अमेरिका भी घुसेगा, लेकिन अमेरिका डायरेक्टली नहीं घुस सकता है। तो अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका ने ऑपरेशन साइक्लोन चलाया। लाखों लाखों रुपए जो है वो इन मुजाहिदीन को दिए ताकि ये सोवियत के खिलाफ लड़ सके। स्टिंगर मिसाइल दी, ये स्टिंगर मिसाइल बहुत ही खतरनाक थी। स्टिंगर मिसाइल जो है बहुत ही, ये हवा में ही मारती है, ठीक है। ये मिसाइल ने सब कुछ बदल के रख दिया। ये क्या था कि हेलीकॉप्टर आता था, इनके पास स्टिंगर मिसाइल ये नीचे से होता था, रॉकेट लॉन्चर टाइप का नहीं होता है, वो हवा में ही हेलीकॉप्टर्स को मार देती थी सोवियत के। बहुत ज्यादा पैसा यहां पे अमेरिका ने बहाया। रोनाल्ड रेगन ने खूब पैसा दिया ये मुजाहिदीन को, ये आप जो देख रहे हैं, ठीक है। और ये लोग बड़े खुश, इनको खूब पैसा आ रहा था। और ये war जो है यहां से मुजाहिदीन का उदय हुआ। ये थे मुजाहिद, जिनको मुजाहिदीन बोला जाता था। ये सोवियत के खिलाफ लगातार लड़ते रहे और अल्टीमेटली 1989 में, देखिए 1985 में मिखाइल गोर्बाचेव भी आ गया। मिखाइल गोर्बाचेव बड़े लिबरल लीडर थे, सोवियत की बात करें तो उन्होंने बोला कि अब हम सोवियत को Afghanistan से बाहर निकाल लेंगे। और 1989 में उन्होंने सोवियत को Afghanistan से बाहर निकाल लिया। जितने भी सोल्जर्स थे वो Afghanistan से बाहर चले गए। लेकिन अब प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। अब प्रॉब्लम क्या हुई दोस्तों, अगर हम बात करते हैं, देखिए ऐसा था, ये जो अमेरिका जो है वो डायरेक्टली तो इन्वॉल्व हो नहीं सकता था war में, तो उसने क्या किया, उसने सप्लाई दी, उसने हथियार सप्लाई की, उसने billions and billions of dollar दिए मुजाहिदीन को। अब ये billions और बिलियंस ऑफ डॉलर्स कहां से आएंगे? ये आए पाकिस्तान से। पाकिस्तान का जो बॉर्डर है वो Afghanistan से लगता है, तो पाकिस्तान की आईएसआई जो है Afghanistan के जो लड़ाके थे, जो मुजाहिदीन थे, उनको ट्रेन करते थे ये लोग। और पूरा जो हथियार की सप्लाई, जो पैसे होते थे, अमेरिका इधर पाकिस्तान को देता था और पाकिस्तान जो सप्लाई है वो Afghanistan को देता था। समझ रहे हैं? तो पाकिस्तान में बाकायदा ट्रेनिंग कैंप्स थे जहां पे ये लड़ाके ट्रेनिंग लेते थे और फिर सोवियत के खिलाफ लड़ते थे। नतीजा ये हुआ कि 1989 में सोवियत हार गया, सोवियत विड्रॉ कर गया। ठीक है, अब जब सोवियत विड्रॉ किया तो एक बार अगर आपके मुंह में खून लग जाए तो फिर बहुत मुश्किल होता है पीछे लौटना। ये जो मुजाहिदीन थे इन्होंने बोला अब तो बेटा हम रूल करेंगे, और 1989 से लेकर 1996 तक शुरू हो गया सिविल war. ठीक है, Afghanistan की जो यहां पे सरकार थी और जो मुजाहिदीन थे इनके बीच में सिविल war शुरू हो गया। 1994 मुल्ला उमर, इसने 50 लोगों को रिक्रूट किया, ये बेसिकली लीडर था, और तालिबान का उदय होता है, तालिब स्टूडेंट्स को बोला जाता है। और जितने भी स्टूडेंट जो युवा थे धीमे धीमे इस ग्रुप से जुड़ते गए। उन्नीस सौ चौरानवे में तालिबान का उदय हुआ। मुल्ला उमर ने ग्रुप बनाया कि हम तो आजादी ले लेंगे और हमारा पूरा कंट्रोल होगा Afghanistan पे। और फिर यहां पे धीमे धीमे करके ये आंकड़ा जो है 15 से बीस हजार तक पहुंच गया और पाकिस्तान जो है वो पूरी बाकायदा ट्रेनिंग दे रहा है। ठीक है, बहुत सारे बड़े बड़े ग्रुप्स जो हैं वो उभरने लगे, जो आतंकी थे, अलकायदा उभरा, जैश का जो लीडर था वो सब। Afghanistan जो है अब बहुत खतरनाक रास्ते में जा रहा था। बाकायदा सात साल तक सिविल war चली और अल्टीमेटली यहां पे जो लड़ाके थे इनको बड़ी नॉलेज थी। नॉलेज किस तरीके से? Afghanistan की एक एक टेरेन, पहाड़ी एरिया, सब नॉलेज थी। इनका एक ही मकसद था, मुल्ला उमर ने बोला कुछ नहीं करना है, शहरों पे कब्जा कर लो, जहां पे सरकार ऑपरेट होती है वहां पे कब्जा कर लो। उन्नीस सौ छियानवे में हम देखते हैं कि काबुल पे कब्जा कर लिया। उन्नीस सौ चौरानवे तक पंद्रह प्रोविंसेस ये लोग रूल करते थे और उन्नीस सौ छियानवे आते आते तीस तक ये रूल करने लगे। और अल्टीमेटली जब काबुल पे कब्जा किया तो पूरी सरकार हो गई कोलैप्स। और फिर शुरू होता है तालिबान का रूल, जो कि एक अंधा युग था उन्नीस सौ छियानवे से लेकर दो हज़ार एक तक। ये पांच साल तालिबान ने राज किया है और एक अंधा युग था, ये बहुत ही खराब था। ठीक है, क्योंकि यहां पे बहुत कुछ हुआ, औरतों की जो जिंदगी थी वो बहुत खराब हो गई, औरतों को एक काले युग में, एक काले अंधकार में भी ढकेल दिया था Afghanistan को। ठीक है, कोई डेवलपमेंट नहीं, Afghanistan जो है वो आतंकियों की जमीन बन गया था।
अलकायदा जो है यहां से ऑपरेट करती थी, बहुत सारी बॉम्बिंग्स हुई, एम्बेसी में बॉम्बिंग्स हुई। इधर जैश ए मोहम्मद ने, ये जो मसूद अजहर था, मतलब मसूद अजहर जेल में था, और इधर जैश ने क्या किया, मतलब उस समय तो जैश बना नहीं था, लेकिन इधर आतंकियों ने क्या किया, आईसीजे 841 1999 को हाईजैक कर लिया हमारे प्लेन को, भारत के प्लेन को, और उसके बाद फिर हमको मसूद अजहर को छोड़ना पड़ा उसकी वजह से, ठीक है। तब वहां पे जाके यात्रियों को छोड़ा, 180 यात्री थे। मसूद अजहर को जब हमने छोड़ा तब वहां पे प्लेन को वापस भेजा गया, सब तालिबान ले गए, तालिबान सपोर्ट कर रहा था, और वही मसूद अजहर ने पुलवामा किया, ठीक है, पिछले साल। तो दोस्तों ये जो तालिबान है 1996 से लेकर 2001 तक, ये बहुत ही खराब एक पीरियड था, लेकिन इतना ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गया था तालिबानी, इतने ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे, ये Afghanistan पे रूल करने लगे, शरिया लॉ लगाया, शरिया इस्लामिक लॉ, बहुत ही कट्टर, कट्टरता बहुत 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 ज्यादा थी। इसने बहुत बड़ी गलती कर दी, इसने किया क्या, 26/11 अटैक कर दिया, सॉरी 9/11 अटैक, 26/11 तो भारत में हुआ था, 9/11 कर दिया। 11 सितंबर को जो प्लेन्स थे, अलकायदा की बाकायदा पूरी प्लानिंग थी, उसामा बिन लादेन की पूरी प्लानिंग थी, और अमेरिका में जो प्लेन थे वो ट्विन टावर में घुस गए, ठीक है, प्लेन को घुसा दिया ट्विन टावर में, देखते ही देखते ट्विन टावर पूरा कोलैप्स हो गया। Afghanistan से पूरी प्लानिंग हुई थी, और यहां पे हम देखते हैं कि अमेरिका पे हमला कर दिया था। अब देखिए अमेरिका ने ही Afghanistan को फंड किया, यहां पे जो मुजाहिदीन थे लड़ाके तो उनको पैसा दिया, वही है ना कि जैसा बोगे वैसा ही पाओगे, वही फल मिलेगा। और बाद में अमेरिका के ही ये लोग सिरदर्द बन गए, ये सब के सब अमेरिका के लिए बहुत बड़े सिरदर्दी बन गए, यहीं से आतंकवादी उभरे। और जब सितंबर को अमेरिका को इन्वेड किया, जॉर्ज डब्ल्यू बुश थे, इन्वेड मतलब इन्वेड तो नहीं सॉरी, अमेरिका पे जब अटैक किया, ट्विन टावर पे अटैक किया, उस समय जॉर्ज डब्ल्यू बुश थे प्रेसिडेंट। जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने बोला वॉर ऑन टेरर, बहुत ही फेमस उनका कोट आया था, मतलब बहुत फेमस उन्होंने बोली थी अपनी स्पीच में, आइदर you with us और you are not, you are against us, या तो आप हमारे साथ हो इस war में या फिर आप हमारे खिलाफ हो। क्योंकि जब अमेरिका पे हमला किया आतंकियों ने, अलकायदा ने, और ये पूरा Afghanistan से प्लानिंग हुई थी, तब जॉर्ज डब्ल्यू बुश रुकने वाले थे नहीं। भारत बहुत वक्त से अमेरिका से बोल रहा था कि आप देखिए हम लोग जो हैं यहाँ पे आतंकवाद बहुत ज्यादा है, क्योंकि भारत तो आतंकवाद का दंश कब से झेल रहा है, पाकिस्तान से आपको पता ही है पूरे आतंकी आते हैं। तो भारत जो है, भारत अमेरिका से बहुत बोलता था, लेकिन अमेरिका कभी सुनता ही नहीं था। अमेरिका को लगता था वो सेफ है, लेकिन सात समुंदर पार जाके Afghanistan ने अमेरिका को चलते फिरते, वो मिसाइल थी, वो जो प्लेन थी वो चलती फिरती मिसाइल थी, इतना फ्यूल था उसमें, और ट्विन टावर में घुस गए। चार प्लेन को हाईजैक किया था, अलग अलग जगह हमले हुए, ट्विन टावर पे सबसे खतरनाक था।
तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने अक्टूबर आते आते Afghanistan को अल्टीमेटम दे दिया कि ओसामा बिन लादेन को हमारे हवाले कर दो, जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको छोड़ दो, आतंकी के लिए जो जमीन तुम देते हो वो बिल्कुल अब नहीं तुमको देनी है, तुमको यूज करने देना है। उसके बाद हम आएंगे और हम जो हम एक तो ओसामा बिन लादेन को हमारे हवाले करो और जो प्लानिंग हुई है, ठीक है, उसकी हम जांच करेंगे। तालिबान ने मना, Afghanistan ने मना कर दिया, ठीक है। और जैसे ही Afghanistan ने मना किया, फाइनली अमेरिका ने अक्टूबर में ही Afghanistan को इन्वेड कर दिया, ठीक है। बाकायदा बहुत सारे इसमें नेटो मेंबर्स थे, इंटरनेशनल सिक्योरिटी असिस्टेंस फोर्स बनाई गई, ISAF, जिसमें ऑस्ट्रेलिया थे, कनाडा और इधर आ, मतलब ब्रिटेन, तो बहुत से देश जो हैं वो अमेरिका को सपोर्ट कर रहे थे। और शुरू होता है ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम, 2001 से लेकर 2014 तक चला ये। अब जैसा कि मैंने बताया कि अमेरिका ने कब्जा तो कर लिया Afghanistan पे, बहुत ही जल्द अमेरिका ने यहां के शहरों पे कब्जा कर लिया, लेकिन वही मैंने बताया ना कि एक बार अमेरिका, एक बार आप घुस तो सकते हैं लेकिन आप निकल नहीं सकते, ठीक है। ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम जो है, अमेरिका ने शहरों पे कब्जा कर लिया लेकिन गांव पे कब्जा ये लोग नहीं कर पाए। गांव पे यहां पे तालिबानियों की ही चलती थी, इन मुजाहिदीन की चलती थी, इन लड़ाकों की चलती थी और पूरा सपोर्ट था, ठीक है। और अल्टीमेटली इतने टाइम से अमेरिका जो है वो Afghanistan में और अभी तक कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया। इनफैक्ट तालिबान और ज्यादा ताकतवर हो गया है, ठीक है। अब तालिबान बहुत बड़े एरिया को कंट्रोल करता है, तो ये बहुत ही खतरनाक बात है, आप समझ रहे हैं। तो हम ये देखते हैं कि 2001 में ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम चलाया, उसके बाद हामिद करजाई को प्रेसिडेंट बनाया, बाकायदा अमेरिका ने यहां पे डेमोक्रेसी लाने की कोशिश की, इलेक्शन करवाए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए यहां पे पहली बार, ठीक है। लेकिन इसका एक कुछ इसका फायदा नहीं हुआ। अफगान Afghanistan की जो फोर्सेस थी, जो Afghanistan सरकार की फोर्सेस थी, इसमें तीन पार्टी हैं, एक तो Afghanistan की सरकार, ठीक है, दूसरे हैं तालिबानी जो लड़ रहे हैं Afghanistan की सरकार और अमेरिका से, और तीसरा है अमेरिका, ठीक है। तो 2001 के बाद से हुआ क्या दोस्तों कि अमेरिका यहां पे बाकायदा इस फ्री इलेक्शन करवाए यहां पे, ठीक है, हामिद करजाई को लेके आए, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ। ये लड़ाई और ज्यादा तेज होती गई और अमेरिका के सैनिक 2009 तक अमेरिका के बहुत सारे सैनिक, यहां तक डेढ़ लाख सैनिक यहां पे तैनात थे आईएसएफ, आईएसएएफ, जिसमें 90 परसेंट, 80 टू 90 परसेंट अमेरिका के थे, आप समझ रहे हैं। तो अमेरिका के 2011 तक बहुत सारे सैनिक थे। 2014 में फिर फाइनली ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम जो है वो खत्म हुआ और फिर ऑपरेशन जो है वो दूसरा ऑपरेशन चला जिसको कहते हैं ऑपरेशन फ्रीडम सेंटिनल। ये 2015 से लेकर अभी तक चल रहा है। अमेरिका के इतिहास में अभी तक का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे लंबा war है जिसको अमेरिका अभी तक जीत नहीं पाया। अब अमेरिका को यही लगा था कि एक बार घुस जाएंगे, उनका, उनके मन में यह था कि Afghanistan में घुसेंगे और इनके रिसोर्सेज को हम यूज करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ठीक है।
अब दोस्तों क्या है कि डोनाल्ड ट्रंप जब बहुत ज्यादा अमेरिका में ये होने लगा कि Afghanistan का war है, हम उनके क्यों फट्टे में पड़े, तो डोनाल्ड ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप इसी बात पे आए थे कि Afghanistan से अपनी फौजों को निकाल लेंगे। देखिए जॉर्ज डब्ल्यू बुश का था कि पूरी दुनिया में कहीं पे भी कुछ भी होता था, पूरी दुनिया में ये क्या करते थे, ये घुस जाते थे, है ना। जॉर्ज डब्ल्यू बुश पूरी दुनिया में पलीता सुलगाते रहते थे, हर जगह पे बेड़ा गर्क करते थे जॉर्ज डब्ल्यू बुश। इनका एक ही मकसद था, घुस जाओ, हर जगह घुस जाओ, जहां पे भी मौका मिले इन्वेड कर दो। इराक को भी जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने इन्वेड कर दिया और अमेरिका की आर्मी इनकी गलती की वजह से अभी तक फंसी हुई है। और वहां पे इराक में बहुत बुरी हालत हुई, आतंकवाद वहां से पनता पनपा। अब अब इधर अगर हम बात करें, आईएसआईएस जो है ये बहुत बड़ा रीजन था Afghanistan का। इराक में भी देखिए ना, इराक में भी यही था। तो अमेरिका जहां जहां घुसा वहां से आतंकवाद का जन्म हुआ। तो हम ये देख रहे हैं कि जब जॉर्ज डब्ल्यू बुश गए, उसके बाद बराक ओबामा ने यह वादा किया अमेरिकन से कि हम अपनी सेना को वापस निकाल लेंगे, इसलिए बराक ओबामा चुन के आए। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने भी यह वादा किया कि हम, हम अपनी सेना को वा, वापस निकाल लेंगे। तो इस पे चुनाव होते हैं अमेरिका में, ठीक है। चुनाव का मुद्दा यह रहता है कि हम अपनी सेना को वापस निकालेंगे। और डोनाल्ड ट्रंप ने फिर 2017 आते आते Afghanistan में, ये तो बात सही है कि Afghanistan में अमेरिकन ट्रूप्स को कम किया, ठीक है, 9000 से कम अमेरिकन ट्रूप्स थे 2017 आते आते Afghanistan में। और अल्टीमेटली 29 फरवरी को अमेरिका ने, जब देखिए अमेरिका जीत नहीं पाया, अभी मैंने बताया, तो अमेरिका एकदम थक हार के उसने तालिबान से डील साइन किया। अब देखिए इसमें जो पार्टी थी वो खाली अमेरिका और तालिबान थे, Afghanistan की सरकार तो प्रेजेंट ही नहीं थी। तालिबान और अमेरिका ने दोनों ने मिलके टेबल पे बैठ के डील साइन की कि हम जो है वो अपने ट्रूप्स को, इसकी बातचीत बहुत पहले से ही चल रही थी, ठीक है। ज़ालमे खलीलजाद जो है उनका एक बहुत बड़ा रोल था तालिबान और अमेरिका को साथ में लाने में, अमेरिका की तरफ से वो काम कर रहे थे, ठीक है। तो इससे पहले भी बहुत बातें चल रही थी अमेरिका की तरफ से कि आ, हमको पीस डील जो है वो साइन करनी है, लेकिन 29 फरवरी 2020 में दोहा में ही डील साइन हुई और इसमें ना ही भारत था ना ही इसमें सिर्फ अमेरिका और तालिबान थे। तो एक तरीके से अब अमेरिका की आर्मी जो है वो विड्रॉ कर रही है, समझ रहे हैं, और तालिबान को पूरा कंट्रोल दिया है। अभी इस समय अगर बात करें तो आप देख सकते हैं, ये देखिए तालिबान जो है वो कौन कौन से एरिया को कंट्रोल करता है। तालिबान बहुत ताकतवर हो गया इस समय, और सरकारी व्हाइट में सरकारी एरिया है, और उसके बाद बाकी ये जो लाइट ब्लू में है ये कंटेस्टेड एरिया है सरकार और तालिबान के बीच में। तो आप देख सकते हैं कि तालिबान बहुत बहुत ज्यादा ताकतवर हो गया है। और इसके अब ये जो पीस डील है, अभी तक अमेरिका के डर से ये तालिबानी जो है वो शांत बैठे हुए थे, हमले होते थे, लेकिन अब अमेरिका चला गया है तो आतंकवाद और ज्यादा बढ़ सकता है, अनस्टेबिलिटी और ज्यादा बढ़ सकती है।
फिलहाल ये जो पूरा इतने टाइम से Afghanistan में war चला है, एक लाख से ज्यादा लोगों की इसमें जाने गई हैं, चार हजार से आईएसएफ सोल्जर ज्यादा जो हैं उनकी भी इसमें जाने गई हैं, और बासठ हजार अफगान नेशनल सिक्योरिटी फोर्सेस और इकतीस हजार सिविलियन जो हैं वो भी मारे गए हैं। आप समझ रहे हैं, मतलब एक लाख से ज्यादा लोग अभी तक इसमें मारे जाते हैं। तो ये लेक्चर था दोस्तों, इसकी जो pdf हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी। I hope आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.